मैं इतने confidence से ये कैसे बोल सकता हूँ? मेरे इस confidence के कई कारण है मुझे भारत की capabilities और crisis management पर बहुत भरोसा है मुझे भारत के talent और technology पर भरोसा है मुझे भारत के innovation और intellect पर भरोसा है मुझे भारत के farmers, SMEs, entrepreneurs पर भरोसा है और मुझे भरोसा है industry के leaders पर आप सभी पर इसलिए मैं कह रहा हूँ, yes, we will get our growth back India will get its growth back साथियों, करोना ने हमारी speed जितनी भी धिमी की हो लेकिन आज देश की सबसे बड़ी सच्चा यही है कि भारत lockdown को पीछे छोड़ कर unlock phase one में enter कर चुका है unlock phase one में economy का बहुत बड़ा हिस्सा खोल चुका है काफी हिस्सा अभी 8 जुन के बाद और खुनने जा रहा है यहने getting growth back के शुरुआ तो एक प्रकार से हो चुकी है आज यह सब हम इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि जब दुनिया में कोरोना वैरस पैर फैला रहा था तो भारत ने सही समय पर सही तरीके से सही कदम उठाए दुनिया के तमाम देशों से तुन्ना करे तो आज हमें पता चलता है कि भारत में लॉकडाउन का कितना व्यापक प्रभाव रहा है इस लॉकडाउन में भारत में कोरोना से लड़ाए के रिए फिजिकल डिसोर्सिस को तैयार तो किया ही हमने हुमन डिसोर्स को भी बचाने का भर्षक प्रयास किया है ऐसे में अब सवाल ये है कि इसके आगे क्या इंदस्ट्री लीडर्स के नाते आपके मन में ये सवाल जुरू होगा कि अब सरकात क्या करने जा रही है आत्मन निर्भर भारत अब्यान के बारे में भी मुझे पक्का विश्वास है कि आपके मन में भी मन्थन चलता होगा कुछ सवाल भी होंगे और ये बहुत सा भाविक है अब्यूस है साथ ये कोरोना की खिलाफ economy को फिर से मजबूत करना ये हमारी highest priority में से एक promote priority है इसके लिए सरकार जो decisions अभी तूरंत लेने जरूरी है वो तो एक के बाद एक ले ही रही है लेकिन साथ साथ मैं ऐसे भी फैसले लिए गए हैं जो long run में देश की मदद करेंगे साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना ने गरीबों को तूरंत लाब देने में बहुत मदद की है इस योजना के तहर करीब 74 करोर बेनिफिसेरिस उनके घर तक राशन पहुचाया जा चुका है प्रवाशी स्व्रमिकों के लिए भी फ्री राशन पहुचाया जा रहा है इसके अलाबा अभी तक गरीब परिवारों को 53 थाउजन करोर रुपीस याने 53,000 करोर रुपीसे ज़्यादा की फाइनांशल असिस्टंस दी जा चुकी है मैलाय हो दिव्यांग हो बुजर्ग हो स्रमीख हो हर किसी को इससे लाब मिला है लॉकडाउन के दौरां सरकार ने गरीबों को आठ करोर से ज़्यादा गैस सिलिंडर उनके घर तक मुप्त में पहुचा दिया है इतना ही नहीं प्राइवेट सेक्टर्स के करीब पचांस लाख एंप्लोरीज के खाते में 24 परसंट इपी एप कॉंटिबिशन भी सरकार ने किया है इनके खाते में करीब आठ सो करोड रुपिये जमा कराए गए हैं साथियों भारत को फिर से तेज विकाश के पत पर लाने के लिए आत्मन निर्भर भारत बनाने के लिए पाँच बाते बहुत आवशक है इंटेंट इंक्लूजन इंवेस्टमेंट इंफरस्ट्रक्चर और इनोवेशन हाल में जो बोल फैस्टले लिए गए हैं उसमें भी आपको इन सभी की जलक मिल जाएगी इन फैस्टलों के साथ हमने तमाम सेक्टर्स को फूचर रेडी किया है इसी वज़े से आज भारत एक नए ग्रोथ और्येंटेट फूचर की दिशा में बड़ी उडान के लिए तयार है साथ यों हमारे लिए रिफॉर्म्स ये कोई रेंडम या स्कैटर्ड डिशिजन नहीं रहे हैं हमारे लिए रिफॉर्म्स सिस्टेमेटिक प्लाण इंटिग्रेटेड इंटरकनेक्टेड और फूचरिस्टिक प्रोसेस हैं हमारे लिए रिफॉर्म्स का मतलब है फैस्टले लेने का साहस करना और उन्हें लॉजिकल कंक्लूजन तक ले जाना IBC हो Bank Merger हो GST हो फैस्टले इंकम टेक्स एसेस्मेंट की व्यवस्ता हो हमने हमेशा व्यवस्ताओं में सरकार के दखल को कम करने और मैंने तो लाल के लिए पर भी कहा था कि लोगों से जिन्दगी से सरकार को जीतना हम कम कर सकते हैं हम करना चाहते हैं प्रावेट एंटरप्राइज के लिए एंकरेजिंग एकोसिस्टिम खड़ा करने पर हम लगातार बल देते रहे हैं कदम उठाते रहे हैं इसी वज़े से सरकार आज ऐसे पॉलिसी रिफोंस भी कर रही हैं जिनकी देश ने एक प्रकार से उमीद भी छोड़ दी थी लोगों ने मान लिया था अब यह तो हमारे देश में नहीं हो सकता है ऐसी चीज़े होने लगी है अगर मैं एगरिकल्टर सेक्टर की बात कर दूँ तो हमारे हां आजादी के बाद जो नियम काईदे बने उसमें किसानों को बिचौलियों के हाथों में छोड़ दिया गया था किसान कहां फसल बेच सकता है कहां नहीं बेच सकता है इस तक के नियम बहुत सकता है किसानों के साथ दसकों से हो रहे है अन्याय को दूर करने की इच्छाशक भी हमारी सरकार ने दिखाई है एपीमसी एक्ट में बढ़लाव के बाद अब किसानों को भी उनके अधिकार हासिल होंगे किसान अब जिसे चाहे जहां चाहे और जब चाहे अपनी फसल अपनी सरकों पर किसान की सरकों पर वो फसल बेच सकते है अब कोई किसान अपनी फसल देश के किसी भी राज्य में ले जाकर बेच सकता है पहले तो इस पर भी बंधन थे साथी वेरावसिस में रखे अनाच या एग्रिकल्चर प्रोड़क्स अब इलेक्ट्रोनिक ट्रेडिंग के जरिये भी बेचे जा सकते हैं अब कल्पना कर सकते हैं इससे एग्री बिजनेसिस के लिए कितने नए रास्ते खुलने जा रहे हैं साथ्यों इसी तरह हमारे स्रमीकों के कल्यान को ध्यान में रखते हुए रोजगार के अवसरों को बढ़ाने के लिए लेबर रिफॉंट भी किये जा रहे हैं जिन नोन स्ट्रेटेडिक सेक्टर्स में प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त ही नहीं थी उन्हें भी खोला गया है आपका ज्यान इस पर भी गया होगा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के रास्ते पर चलते विए हम वो फैसले भी लिए रहे हैं जिसकी मां बरसों से हो रही थी साथियों, दुनिया का तीसरा वो देश जिसके पास बहुत बड़ी मात्रा में कोईले का भंडार हो कोल रिजर्व हो जिसके पास आप जैसे साहसी और उद्यमी व्यापार जगत के लीडर्स हो लेकिन फिर भी उस देश में बहार से कोहला आए कोल इंपोर्ट हो तो उसका कारण क्या है आप भी जानते हैं, देश भी जानता है कभी सरकार रुकावट बनी रही कभी नीतियां रुकावट बनी रही लेकिन अब कोल सेक्टर को इन बंदनों से मुक्त करने का काम शुरू कर दिया गया है अब कोल सेक्टर में कॉमर्चियल माइनिंग को पर्मिट कर दिया गया है पार्सली एक्स्टोर्ड ब्लॉस को भी ऐलोर्टमेंट करने की पर्मिशन दी गई है इसी तरह मिनरल माइनिंग में भी अब कम्पनियां एक्सप्रोरेशन के साथ साथ माइनिंग का काम एक साथ कर सकती है इन फैसलों के कितने दुरधामी प्रणाम होने वाले हैं ये इस सेक्टर से परिजित लोग अच्छी तरह जानते हैं साथ यों सरकार जिस दिशा में बढ़ रही है उससे हमारा माइनिंग सेक्टर हो एनर्जी सेक्टर हो या रिसर्च और टक्नलोजी हो हर शेत्र में इंडरस्टर को भी आउसर मिलेंगे और यूद के लिए भी नई आपर्चुनिटीज खुलेगी इस सबसे भी आगे भढ़ कर अब देश के स्ट्राटेजिक सेक्टर में भी प्राइवेट प्लेयर्ज की भागिदारी एक रियालिटी बन रही है आप चाहें स्पेस सेक्टर में निवेश करना चाहें एटमिक एनर्जी में नई अपर्चुनिट्स को तवासना चाहें पॉसिबिलिटीज आपके लिए पूरी तरह से खुली हुई हैं हर आउसर आपका इंतजार कर रहा है साथ क्यों आप ये भली भादी जानते हैं कि MSME सेक्टर की लाखों यूनिक्स हमारे देश के लिए एकनॉमिक एंजिन की तरह हैं इनका देश की GDP में बहुत बड़ा कॉंटुबिशन है और ये कॉंटुबिशन करीब करीब 30 परसंट कहा है MSME की डेफिनेशन स्पस्ट करने की मां लब्मे समय से उद्योग जगत कर रहा था अब वो उद्योग जगत की पूरी निमार्ग भी पूरी हो चुकी है इससे MSME बिना किसी चिंता के ग्रोग कर पाएंगे और उनको MSME का स्टेटस बनाए रखने के लिए दूसरे रास्तों पर चलने की ज़रूरत नहीं रहेगे देश के MSME में काम करने वाले करोडों साथियों को लाभो इसके लिए दो सो करो रुपिय तक की सरकारी खरीद में ग्लोबल टेंडर्स को खत्म कर दिया गया है इससे हमारे छोटे उद्योगों को ज़्यादा आउसर मिलेगा एक तरह से आत्म निर्भर भारत पैकेज MSME सेक्टर के एंजिन के लिए फ्यूल का काम करने वाला है साथियों यह जो फैसले हैं उनकी रिलेवन समझने के लिए आज की ग्लोबल सिचुएशन को देखना और उसे समझना भी बहुत आवश्चक है आज विश्व के तमाम देश पहले की तुलना में एक दूसरे का साथ और अधिक चाहते है देशों में एक दूसरे की जरूरत और ज़्यादा पैदा हुई है लेकिन इसी के साथ यह चिंतन भी चल रहा है कि पुरानी सोच पुरानी रीती रीती पुरानी पॉलिसी क्या आज कारगर होगी क्या स्वाबाविक है कि इस समय नए सिरे से मन्तन चल रहा है और ऐसे समय में भारत से दुनिया की अपेक्षा एक्षपेक्टेशन्स और बड़ी है आज दुनिया का भारत पर विश्वाद भी बड़ा है और नई आशा का संचार भी हुआ है आप आपने भी देखा है कि कॉरोना के संकर में जब किसी देश के लिए दूसरे की मदद करना मुश्किल हो रहा है हर कोई अपने को सम्हानने में लगा था ऐसी संकर की घड़ी में भारत ने एक सो पचास से ज़्यादा देशों को मेडिकल सप्लाइज बेज कर उनके लिए मानविय मदद का काम किया है साथियों वर्ल्ड इज लुकिंग फर ए ट्रस्टेट रिलायबल पार्टनर भारत में पोटेंशल है स्ट्रेंथ है अबिलिटी है आज पूरे विश्व में भारत के प्रती जो ट्रस्ट डेवलप हुआ है उसका आप सभी को भारत की इंडिस्ट्री को पूरा फायदा उठाना चाहिए यह आप सभी की जिम्मेदारी है CII जैसे संग्टनों की जिम्मेदारी है कि मैनुफेक्चर इन हिंडिया के साथ ट्रस्ट, क्वालिटी, कम्पुटिटिवनेश तीनों जुड़ा फो आप जो कदम आगे बढ़ाएंगे सरकार चार कदम आगे बढ़कर आपका साथ देगी प्रदावन मंत्री के तौर पर मैं आपको भरोसा दे रहा हूँ कि मैं आपके साथ खड़ा हूँ भारतिय उद्योग जगत के लिए इतना मुश्किल भी नहीं है और सबसे बड़ी बात कि अब आपके पास इंडियन इंडिसीज के पास एक क्लियर पाथ है आत्मा निर्भर भारत का रास्ता सिर्फ रिलाइंड इंडिया का पास आत्मा निर्भर भारत का मकलब है कि हम और जादा स्टॉंग होकर दुनिया को एंब्रेस करेंगे आत्मा निर्भर भारत बर्ड एकोनामिके साथ पूरी तरह इंटिगेटेड भी होगा और सपोर्टीव भी लेकिन ज्यान रखियेगा आत्मा निर्भर का मतलब ये भी नहीं है कि हम स्ट्रेटेजिक शेत्रों में किसी पर निर्भर रहें हम उस राख श्रिति में नहीं रहना चाहते जह जहते बादिंगेशन पीसे बडेराईंट इनटिया जिर्भर कैने में टिती होगाईशन पिर्णी रहेंचा लोकल सप्लाइज चेन के निर्मान में इन्वेस करना है जो ग्लोबल सप्लाइज चेन में बारत की हिस्सेदारी को स्ट्रेंदन करें इसी अभ्यान में CII जैसी दिग्यत संस्ता को मुझे लगता है आपको भी पोस्ट कोरोना नई भूमिका में आगे आना होगा अब आपको चेंपियंस आप इंडिजिनेश इंस्पिरेशन बन कर आगे आना है आपको डोमेस्टिक इंडस्ट्री की रिकवरी को फैसिलिटेट करना है नेक्स्ट लेवल ग्रोथ को आसिस करना है सपोर्ट करना है आपको इंडस्टी को अपने मार्केट को ग्लोबली एक्स्पांड करने में मदद करना है साथियों अब जरुत है कि देश में ऐसे प्रोडक्ट बने जो मेड इन इंडिया हो मेड फॉर्ड वर्ल हो कैसे हम देश का आयात कम से कम करें इसे लेकर क्या नए लक्षत ताई किये जाए उस पर सोचने की जरुत है हमें तमाम सेक्टस में प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए अपने टार्गेट ताई करने ही होंगे यही संदेश मैं आज इंडिस्ट्री को देना चाहता हूं और देश यही अपेशा भी आपसे रखता है साथियों देश में मैनुफेक्टरिंग को मेक इन इंडिया को रोजकार का बड़ा माध्यम बनाने के लिए आप जैसे तमाम इंडिस्ट्री के संगठनों से चर्चा करके ही कई प्रायोरिटी सेक्टर्स की पहचान की गई है इन में से फ़र्नीचर, एर कंडिशनर, लेधर, एड़ फुटवेर इन तीन सेक्टर्स पर काम शुरू भी हो चुका है सर्फ एर कंडिशनर को लेकर ही हम अपनी दिमान का 30% से दीख इंपोर्ट करते हैं इसको हमें तेजी से कम करना है इसी तरह दुनिया का दूसरे सबसे बड़ा लेधर प्रोडुशनर होने के बावजूत ग्लोबल एड़्पोर्ट में हमारा शेर बहुत कम है साथ्यों कितने ही सेक्टर्स हैं जिसमें हम बहुत अच्छा कर सकते हैं बीते सालों में आप सभी साथ्यों के संयोग से ही देश में बंदे भारत जैसी आदुनिक ट्रेने बनी है देश आज मेट्रों के कोच निर्याद कर रहा हैं इसी तरह मोबाइल फॉन मेनिफेक्टरिंग हो डिफेंस मेनिफेक्टरिंग हो अनेक शेत्रों में इंपोर्ट पर हमारी डिपेंडेंस को कम करने का प्रयास लगाता चल रहा है और मैं बहुत गर्व से कहूंगा कि सिर्फ तीन महेने के भीतर ही पर्सनल प्रोटेक्टिव एक्विक्मेंट पी-पी-ई इसकी सैंकडो करोड की इंद्रस्ती आप ही लोगों ने खड़ी किये है तीन महेने पहले भारत में एक भी पी-पी नहीं बनती थी आज भारत एक दिन में तीन लाग पी-पी-ई कीट बना रहा है तो ये हमारे उद्योग जगत का ही सामर्थ है आपको इसी सामर्थ का इस्तमाल कर हर सेक्टर में आगे बढ़ना है मेरा तो C.I.I.E. के तमाम साथ्यों से ये भी आग रहे है कि रूरल इकनामी में इन्वेस्टमेंट और किसानों के साथ पार्टर्शिप का रास्ता खुलने का पूरा लाब आप लोग आने उठाना चाहिए अब तो गाउं के पास ही लोकल एग्रो प्रोड़क्ट के क्लस्टर्स के लिए जरूरी इंफासेक्टर तयार किया जा रहा है इसमें C.I.I.E. के तमाम वेबर्स के लिए बहुत उपर्चुनिटी है साथियों फार्म हो फिशलीज हो फूड प्रोसेसिंग हो फुटबेर हो फार्मा हो अनेक शक्तर स्में अंगिनद अंगिनद आपर्चुनिटी के गेट आपके लिए खुले है सरकार ने शहरों में प्रवास्यों के लिए आवास उपलब्द कराने के लिए जिस रेंटल स्किम की गोशना की है उसमें भी आप सभी साथ्यों को मैं सक्रिय भागिदारी के लिए आमत्रित करता हूँ साथ्यों हमारी सरकार प्राइवेट सेक्टर को देश की विकास यात्रा का पार्टनर मानती है आत्म निर्भर भारत अभ्यान से जूड़ी आपकी हर आवशक्ता का ज्यान रखने लिए भारत सरकार पतिवद्द है आप से सभी स्टेक होल्डर से मैं लगातार संबाद करता हूँ और यह सिलसला आगे भी जाने रहेगा यह रहेश जो कम अप वित चाहिए इच्टारी अब्रे शच्तर आपकी आपकी ज्यान संब्राइं का इंड प्राइं कर इंड दानी। मिल्क चंशने स्टीड़। मिल्का लिए लिए लग्यान लिए आत्मंदिर्भर भारत साथेयों आईए देश को आत्मने अिरभर बनाने का शंकल्प लें इस संकल्प को पूरा करने के लिए अपने पूरी टांकत लगा दे सरकार आपके साहथ खड़ी है आप देश के लक्सों के साहथ खड़े होईए आप सफल होंगे हम सफल होंगे तो देश नहीं उचाई पर पहुँचेगा आत्मन निर्भर भारत का शप्ना शाकार होगा एक बार फिर C.I.I. को 125 पर पुरा होने पर मेरी तरफ से बहुत बहुत शुप कामना है बहुत बहुत धन्यवाद अधर लिखा रहे हैं है हैं आपको दिखा रहे हैं पृदान मंतरी नरेंद्रमोदी लाइब थे और C.I.I. को 25 पर पूरे होने पर संबोधत केर। संबोधत किया